हेलो दोस्तों, इस वीडियो से हम हिंदी व्याकरण के न्यू चैप्टर को पढ़ रहे हैं जिसका नाम है शब्द रचना। शब्द रचना के अंतर्गत मुख्यतः चार टॉपिक आते हैं हमारे: उपसर्ग, प्रत्यय, संधि और समास, जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं किसी भी एग्जाम की दृष्टि से। तो आज हम इस वीडियो में सबसे पहला इसका प्रकार पढ़ेंगे उपसर्ग, और इसके बाद हम इसके बहुत सारे उदाहरण के माध्यम से उपसर्ग को पहचानने की कोशिश करेंगे। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और नोट्स के लिए नीचे आप मुझे नीचे कमेंट्स बॉक्स दिया होगा, वहाँ पे मुझे कमेंट्स कर सकते हैं। तो वहाँ से मैं आपके लिए नोट्स के लिए सारी जो भी प्रोसेस है वो मैं आपके लिए बता दूंगा। तो सबसे पहले शब्द रचना क्या होती है। देखिए, हिंदी व्याकरण में क्या होता है, दो या दो से अधिक शब्दों को मिलाकर एक नया शब्द बनाया जाता है, उसे हम शब्द रचना कहते हैं। ठीक है, दो या दो से अधिक शब्दों को आपस में मिला दिया जाए और उससे एक कोई नया शब्द बने, उसे हम शब्द रचना कहते हैं। शब्द रचना मुख्यतः इसके आधार देखें, इसके आधार हमारे चार आधार मिलते हैं इसके। एक तो होता है उपसर्ग। उपसर्ग में क्या होता है हम आगे अभी देखेंगे, उपसर्ग से कैसे नए शब्द बनते हैं। प्रत्यय, तीसरा है संधि और चौथा है समास। आपने संधि समास के बारे में तो बहुत ही ज़्यादा सुना होगा या पढ़ा भी होगा। उपसर्ग और प्रत्यय, यहाँ से भी प्रतियोगिता परीक्षाओं में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं और गलती हमारी यहीं से होती है। देखिए, उपसर्ग, प्रत्यय, संधि, समास मुख्यतः जो यौगिक शब्द यानी कि दो या दो से अधिक शब्दों को मिलाकर नए शब्द बनाते हैं वो शब्द रचना कहलाती है। शब्द रचना के लिए मुख्यतः चार आधार मिलते हैं, या तो उपसर्ग के माध्यम से नया शब्द बनेगा, प्रत्यय के माध्यम से, संधि और समास के माध्यम से नए शब्द बनते हैं। तो आज हम इस वीडियो में कंप्लीट उपसर्ग के बारे में काफ़ी ज़्यादा डिटेल में पढ़ते हैं और इसके एग्जाम्पल से, उदाहरण से हम उपसर्ग निकालने की कोशिश करते हैं, जैसे कि एग्जाम में पूछा जाता है। तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें। उपसर्ग की बात करें, सबसे पहले उपसर्ग, उपसर्ग का हम संधि विच्छेद करें, उप प्लस सर्ग। उपसर्ग किससे मिलकर बना है? उपसर्ग मिलकर बना है उप और सर्ग से मिलकर बना है। इसमें हम बात करें उप का अर्थ देखें, जो उप शब्द है इसका अर्थ देखें तो यहाँ पे इसका अर्थ है समीप, या हम इसको निकट कहते हैं या फिर पास। ठीक है, और सर्ग का अर्थ है सृष्टि करना, सृष्टि करना यानी कि रचना, सृष्टि करना या रचना करना। ठीक है, इसको हमने थोड़ा सा विच्छेद करके देख लिया। एग्जाम में ऐसा भी पूछा जाता है कि उपसर्ग का विच्छेद होगा, यानी उपसर्ग किन दो शब्दों से मिलकर बना है, उप और सर्ग के योग से उपसर्ग बना हुआ है। ठीक है, अब देखिए हम इसको उपसर्ग को और ज़्यादा अच्छे से सिंपल भाषा में जानना चाहें तो उपसर्ग हम किसे कहते हैं, यानी कोई भी मूल शब्द होगा, कोई भी मूल शब्द के आगे कोई अविकारी शब्द कोई मूल शब्द होगा उसके आगे कोई भी हम अविकारी, अविकारी शब्द यानी जिसमें किसी प्रकार का परिवर्तन ना हो, उसको आगे जोड़ दें तो एक हमारा क्या बनता है, नया शब्द बनता है। तो नया शब्द बनता है। तो यहाँ पे जो मूल शब्द है, मूल शब्द से जो पहले अविकारी शब्द जोड़ते हैं उन्हें हम मुख्यतः उपसर्ग कहते हैं। उपसर्ग किसे कहेंगे? उपसर्ग यानी कि कोई भी मूल शब्द है उसमें आगे हम कोई भी जो शब्द जोड़ते हैं वो शब्द कैसा अविकारी होता है। हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था इसमें कि किसी प्रकार का लिंग वचन पुरुष के आधार पर उसमें परिवर्तन नहीं होता। तो मूल शब्द के प्रारंभ में जो शब्द नया जोड़ते हैं और उससे एक नया शब्द बनता है, तो जो आगे हमने नया शब्द जोड़ा उसे हम उपसर्ग कहते हैं। ठीक है, समझ गए होंगे आप। ठीक है, वास्तव में उपसर्ग क्या होते हैं? जो मूल शब्द है उसके पूर्व जोड़े जाने वाले शब्दों को हम उपसर्ग कहते हैं। मैं डेफिनेशन नहीं लिखा रहा हूँ, आप समझ गए होंगे। डेफिनेशन आपके लिए नोट्स में मिल जाएंगी। ठीक है, तो चलिए हम इसके एग्जाम्पल देखते हैं और एग्जाम्पल के माध्यम से यहाँ पे समझते हैं। तो सबसे पहले देखिए, जैसे कि जैसे उपसर्ग के हम एक छोटा सा एग्जाम्पल देखें। सबसे पहले जैसे कि एक शब्द है, मूल शब्द हार। मूल शब्द जो हार है, इसमें यदि देखिए मूल शब्द हार है, इसमें यदि हम कोई अविकारी शब्द पहले जोड़ दें प्रा, तो नया शब्द क्या बनेगा हमारा, प्रहार। अब देखिए मूल शब्द हार है, इसमें हमने एक अविकारी शब्द पहले जोड़ा, पूर्व में जोड़ा प्रा, तो नया शब्द बन गया प्रहार। देखिए एक तो नया शब्द बन गया, इसका अर्थ भी अलग हो गया। हार यानी कि कोई भी हार हो सकता है, फूल का जो भी हार है। इसके आगे प्रह जोड़ा तो प्रहार, प्रहार का अर्थ ही क्या हो गया अपने आप में, इसका अर्थ हो गया प्रहार यानी कि मारना। देखिए समझ में आ गया, मूल शब्द के पहले हम कोई भी अविकारी शब्द को जोड़ेंगे, जो प्रह है यहाँ पे क्या कहलाएगा, उपसर्ग कहलाएगा। क्या कहलाएगा यहाँ पे, प्रह जो है वो उपसर्ग कहलाएगा। अब हमें एग्जाम में पहचानना होती है कि दिए गए शब्द में कौन सा उपसर्ग जुड़ा हुआ है, वो हमें बताना होती है। तो बस वही हमें यहाँ पे सीखना है इस वीडियो में कि कोई भी एग्जाम्पल दिया उसमें से हम उपसर्ग को कैसे अलग करते हैं या हम उसमें कैसे बता सकते हैं कि इसमें कौन सा उपसर्ग जुड़ा हुआ है। एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जो कि सामान्यतः नहीं बनते। MPSI में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन ऐसे पूछे जाते हैं, UPSI में भी, यानी कि जिसमें हिंदी ग्रामर से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसमें उपसर्ग से कई सारे ऐसे एग्जाम्पल पूछे जाते हैं जिसमें से हमें निकालना होती है इसमें कौन सा उपसर्ग है हमें बताना होती है। तो चलिए हम इसके उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। देखिए हम कुछ उदाहरण देखते हैं और उसमें समझते हैं कि इसमें कौन सा उपसर्ग जुड़ा हुआ है। कुछ मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, बाकी मैं आपके लिए टेबल के माध्यम से बहुत ज़्यादा एग्जाम्पल आपके लिए इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सबसे पहले उदाहरण देखिए, जैसे कि अति वृद्धि है, अतिवृद्धि ऐसे शब्द दिया होगा, आपको इसमें से बताना होगा कि इसमें कौन सा उपसर्ग लगा हुआ है। तो एक साथ है अतिवृद्धि, तो हमें कुछ नहीं दो तीन बार इसको बोल के देखना, अतिवृद्धि अतिवृद्धि। इसको आप ब्रेक करें तो कैसा होगा, अति प्लस वृद्धि। तो जैसे हमने इसको ब्रेक करा अति प्लस वृद्धि, विच्छेद थोड़ा सा माइंड में करना होगा। तो हमें दिख रहा है अति इसमें अलग से शब्द जोड़ा है, वृद्धि मूल शब्द है और अति इसमें पहले जोड़ा है, तो यहाँ पे उपसर्ग हमारा क्या निकला, अति। ठीक है, और देखें जैसे कि हम इसमें जैसे और देखिए थोड़े से कठिन लेवल के क्या आते हैं, जैसे अत्युक्ति, अत्युक्ति शब्द आया, इसमें हमें बताना है कि उपसर्ग कौन सा है, अत्युक्ति। अब देखिए इसमें थोड़ा सा पहचानना कठिन होगा, तो इसको फिर हम दो तीन बार ऐसे बोलेंगे अत्युक्ति। तो इसको विच्छेद करें, अति धन उक्ति, अति धन उक्ति। तो आपके लिए अत्य दिख रहा है लेकिन इसमें उपसर्ग क्या है, अति है, ऐसे पहचानना पड़ेगा अत्युक्ति। तो इस टाइप के एग्जाम्पल एग्जाम में ज़्यादा पूछे जाते हैं जो कि थोड़े से कठिन पड़ते हैं। अत्युक्ति, इसको अलग करेंगे, अति धन उक्ति, तो अति उपसर्ग, मूल शब्द इसमें युक्ति है और उपसर्ग क्या है इसमें, अति उपसर्ग है। ठीक है, इस प्रकार से हमें यहाँ पे देखना होगा। जैसे और एग्जाम्पल देखिए, जैसे कि यहाँ पे अत्याचार, तो अत्याचार आपके सामने ऐसा उदाहरण लिखा होगा, इसमें हमें बताना होगी कि इसमें कौन सा उपसर्ग है। अत्याचार, अत्याचार इसका आप विच्छेद करेंगे, अति प्लस आचार, तो इसमें हमें क्या मिला, उपसर्ग, उपसर्ग मिला अति। देखिए अत्य यहाँ पे कोई उपसर्ग नहीं होगा, उपसर्ग है अति, है ना, अत्य कोई नहीं होता। इस प्रकार से आपको शब्दों की थोड़ी सी प्रैक्टिस करना होगी और तभी आप इसको जो उपसर्ग है इसको अच्छे से निकाल पाएंगे। वैसे होता सरल है लेकिन इस टाइप के शब्दों में थोड़ा सा हमें कठिन हो जाता है कि इसमें कौन सा उपसर्ग होगा। जैसे कि और देखिए, बाकी मैं टेबल के माध्यम से आपके लिए बहुत सारे एग्जाम्पल आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ। अधिकृत, इसमें उपसर्ग पूछे अधि प्लस कृत, तो इसमें आपको अलग ही दिख गया अधि है, लेकिन अब आपके सामने नया एग्जाम्पल आ जाता है अध्यवसाय। तो अध्यवसाय जो शब्द आया, अब इसमें निकालिए अब उपसर्ग कौन सा होगा। ऐसा ही पूछा जाता है कि इसमें कौन सा उपसर्ग लगा हुआ। अध्यवसाय, अध अपने आप में कोई उपसर्ग नहीं होगा। अध्यवसाय, अधि धन व्यवसाय, तो इसमें भी क्या होगा, अधि होगा। अध्यवसाय में भी उपसर्ग क्या होगा, अधि। कैसे निकाला, अधि धन व्यवसाय, अध व्यवसाय, ठीक है, इसमें अध व्यवसाय लिखा है तो अधि धन व्यवसाय। जैसे कि अधिकार है, इसमें आप आसानी से निकाल लेंगे, अधिकार है।
अधिकार है, आप अधि प्लस कार, तो इसमें तो अधि सिंपल है। कुछ शब्दों में सरल होता है, कुछ में हमें निकालना कठिन हो जाता है, ठीक है। तो मैं आपके लिए यहाँ पे एक पूरी टेबल लगा देता हूँ और टेबल में मैं आपके लिए उपसर्ग उपसर्ग यहाँ पे बता देता हूँ, उपसर्ग इसमें कौन सा होगा, ठीक है। तो चलिए आप यहाँ पे टेबल के माध्यम से देखिए, बहुत सारे शब्दों को देख रहा हूँ ताकि आपके लिए एक उपसर्ग का मालूम भी चले। देखिए उपसर्ग वैसे आ, संस्कृत में तो कुल बाईस उपसर्ग होते हैं, लेकिन कुछ हिंदी में हम इसको बीस उपसर्ग भी लेते हैं। कहीं हमें बाईस मिलते हैं और कुछ जगह में बीस मिलते हैं। तो हमें बस उनको देखना है, जैसे अधि उपसर्ग है, अति हो गया, तो थोड़ी सी प्रैक्टिस के बाद आपको ऑटोमेटिक आइडिया हो जाएगा कि किस तरह से उपसर्ग इसमें लगा होगा। तो चलिए यहाँ पे हम टेबल लगाते हैं और उसके माध्यम से मैं आपके लिए सारे एग्जाम्पल यहाँ पे बताने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। देखिए पहला और दूसरा हो, हो गया हमारा अतिवृद्धि, अत्युक्ति, अत्याचार हो गया, अधिकृत, अध्यवसाय, अधिकार हो गया। अब यहाँ से देखिए अनुमान, अनुमान में उपसर्ग देखें अनुधन मान, तो इसमें आपके लिए दिख रहा है अनु है, ठीक है। अनुकूल, अनुधन कूल, उपसर्ग कौन सा हो जाएगा यहाँ पे अनु, ठीक है, सरल है। अनुप्रास, अनुधन प्रास अनु, देखिए सरल एग्जाम्पल है, इसमें अनु उपसर्ग होगा। अपराध, अपराध में क्या होगा, देखिए अपधन राध, अपहरण, अपधन हरण, अपशब्द, अपधन शब्द, तो इसमें उपसर्ग आपके लिए अप पूरा ना हो के उच्चारण में ऐसा आ रहा है, अप धन राध, अपराध, तो देखिए यहाँ पे अप आएगा, इस प्रकार से उपसर्ग होगा, अप होगा, अप उपसर्ग होगा इसमें, अप राध, अपहरण, अपशब्द। नेक्स्ट है अभिधान, अभिसार, अपिमान, इसमें सिंपल दिख रहा है अपिधन, अपि प्लस धान, अपिधन सार, अपिधन मान, तो इसमें अपि होगा। कुछ शब्द सिंपल होंगे, कुछ में हमें थोड़ा सा देखना होगा। अभिमान, अभिलाषा, अभियान, तो इन सब में दिख रहा है अभि है, अलग ही दिख रहा है। अब नति, अब गुण, अब मानना, तो अब नति में अब धन नति, अब उपसर्ग हो गया। अब गुण में अब धन गुण, अब आपका क्या हो गया उपसर्ग। अब मानना, अब प्लस मानना, अब उपसर्ग हो गया। समझ में आ रहा है। अब और एग्जाम्पल देखिए, आदर, आधन दर, आ उपसर्ग हो गया। आडंबर, आ प्लस डंबर, तो आ उपसर्ग। आचरण, आ उपसर्ग, आ प्लस चरण, ठीक है। अब देखिए इसके बाद उद्भव, उद्भव में कौन सा को उद धन भव, यानी उद हो जाएगा, जो आगे का हिस्सा है उद, उद हो जाएगा। उत्संग, उत्संग में कौन सा होगा, उत धन संग, तो उत्संग इस प्रकार से होगा। देखिए उत, इस प्रकार से उपसर्ग होगा इसमें। उत धन संग, उद्गम में उद हो जाएगा जो आगे लगा है, उत्पात में इस प्रकार से हो जाएगा उत, ठीक है। उत्पन्न में भी उत प्लस पन हो जाए, इस प्रकार से उपसर्ग होगा, ठीक है, समझ में आ रहा है। और देखिए उपयुक्त, उपहार, उपद्रव्य, उपसंपादक, इनमें कौन सा होगा? उप दिख रहा है आपके लिए, अलग ही दिख रहा है, इसका विच्छेद भी हो जा रहा है। अब जो देखिए थोड़ा सा कठिन लेवल के होते हैं वो यहाँ से हैं। दुर्गम, दुर्गम में आपके लिए नहीं समझ में आ रहा, इसको अलग करिए, दू प्लस गम, तो इसमें उपसर्ग निकलेगा आपका दू, ठीक है, दू प्लस गम दुर्गम। दुष्कर, दू प्लस कर, तो इस प्रकार से दू होगा वो उपसर्ग होगा, ठीक है। और इसमें क्या है, दुर्लंग, दू प्लस लंग, दुर्लभ, दू प्लस लब, दुर्जन, दू प्लस जन, यानी कि दू और यहाँ पे विसर्ग वाली बिंदी आएंगी। निवास, निवेदन, निकट, निबंध, निदान, तो इसमें सिंपल है नी होगा। निर्देश, नी प्लस देश, तो इसमें आपका नी और विसर्ग होगा उपसर्ग इस प्रकार से, नी धन देश। निराकरण, निधन करण। निर्जीव, निधन जीव। निष्काम, निधन काम। नि शब्द, इसमें तो अलग ही दिख रहा है, तो इसमें उपसर्ग क्या होगा? नी होगा, ठीक है, समझ में आ गया। चलिए कुछ और शब्द हैं जिसको मैं आपके यहाँ पे लिख कर ही बता देता हूँ। जैसे कि आपके सामने उदाहरण आ जाए पराधीन, तो इसमें उपसर्ग पूछा जाए पराधन धीन, तो इसमें उपसर्ग क्या हो गया? परा हो गया, ठीक है। कुछ सिंपल शब्द रहेंगे, कुछ कठिन भी आएंगे, जैसे कि पराकाष्ठा, कुछ मैं बोल दे रहा हूँ पराधन काष्ठा, उसमें भी परा उपसर्ग होगा, है ना। परामर्श, पराधन मर्श, तो मैं आपके लिए ये एग्जाम्पल बताने का सिर्फ उद्देश्य यही है कि आप उपसर्ग पहचान से परा भी उपसर्ग होता है, है ना, इनसे आप परिचित हो जाएंगे, जल्दी निकाल पाएंगे। पर विद्या, परधन, पराधन विद्या, ठीक है। जैसे कि हम और एग्जाम्पल देखें, परिचय है, तो परिचय में उपसर्ग परिधन चय, तो इसमें उपसर्ग निकला हमारा परि, कुछ में सरल रहेगा। अब इसमें देखिए परिणाम, तो परिणाम में हम क्या उपसर्ग निकालेंगे? परि, परिधन नाम, तो इसमें परि होगा, परि होगा, है ना, परि उपसर्ग होगा। कुछ में देख के मालूम चल जाएगा, परिसर में निकाल सकते हैं, परि, परित्याग में निकाल लेंगे। जैसे कि और देखें परिणाम, तो परिणाम में उपसर्ग देखें तो क्या होगा? प्रा होगा, प्राधन नाम, ठीक है, परिणाम। प्रख्यात में देखें प्रख्यात, तो प्र, प्र प्लस ख्यात, तो प्रा उपसर्ग होगा, ठीक है। प्रयोग में देखें प्र प्लस योग प्रयोग होगा। इसी प्रकार से प्रतिकूल शब्द आ गया, तो प्रतिकूल में क्या होगा? प्रतिधन कूल, तो प्रति होगा। कुछ शब्द में सिंपल रहेगा, कुछ में थोड़ा सा कठिन रहेगा, ठीक है। प्रतिदिन में प्रति हो गया। जैसे कि बिहार, बिहार हो गया तो बिहार में क्या आएगा, बी उपसर्ग हो गया, बी, बी धन हार। उपसर्ग यानी कि मूल शब्द को अलग करना है और उसके पहले देखना है क्या जुड़ा हुआ है। बस मूल शब्द को जहाँ अलग कर लेंगे, जैसे कि हम विपक्ष के बारे में पढ़ते हैं, विपक्ष बहुत सुना होगा, मूल शब्द से पक्ष है, पक्ष को अलग करा तो बचा क्या, बी, यानी मूल शब्द अलग कर दीजिए और जो उसके आगे जुड़ा होगा वो उपसर्ग हो जाएगा। और देखें हम इसमें, जैसे कि यहाँ पे इसको देखिए अब थोड़ा सा संतोष, इसमें आप क्या लगाएंगे, संतोष में आप शब्द मिलेगा तो मूल शब्द क्या होगा, तोष, तो तोष का आगे आप क्या लगाए, सन, तो संतोष, ठीक है, संतोष आपका इसमें क्या निकाल आएगा, उपसर्ग निकाल आएगा, ठीक है। आगे और देखें, देखिए कुछ जो एग्जाम्पल आपके लिए बार बार एग्जाम में मिलता है, एक स्वागत शब्द बार बार मिलता है, इससे उपसर्ग पूछा जाता है। स्वागत में स्व नहीं होगा, सुधन आगत, इसका मूल शब्द है आगत, तो इसमें होगा सु उपसर्ग, सुधन आगत, स्वागत हो जाता है, ठीक है। सु अवसर, सु प्लस अवसर, सु हो जाएगा उसमें, समझ जाएंगे। और देखें हम बहुत सारे एग्जाम्पल यहाँ पे लेते हैं और अच्छे से आज इसमें उपसर्ग के बारे में पढ़ते हैं। जैसे कि अपढ़ है, अपढ़ मूल शब्द पढ़ है तो इसमें उपसर्ग हो गया आ। और इसमें देखें जैसे कि अध खिला, अध खिला, तो इसमें खिला मूल शब्द है तो इसमें उपसर्ग क्या निकला, अध, ठीक है। और देखें हम इसमें जैसे कि कुपात्र, कुपात्र, कुपात्र पात्र उपसर्ग है तो, सॉरी मूल शब्द है तो कु उपसर्ग हो गया। मूल शब्द अलग करेंगे उपसर्ग मिल जाएगा, ठीक है। सुकर्म, कर्म अलग करेंगे मूल शब्द तो इस उपसर्ग कौन सा मिल गया, सु। देखिए अभी आपके लिए हो सकता है कुछ ज़्यादा सरल लग रहा होगा, लेकिन इसके एग्जाम्पल जब एग्जाम में पूछे जाते हैं तब हमसे नहीं बनते हैं ना, तो बस उन्हीं को हमें यहाँ पे देखना है। कुछ इसमें सरल होंगे, जैसे कि कुछ विदेशी जो शब्द है उनमें कैसे उपसर्ग लगे होते हैं, जैसे कमजोर, तो इसमें उपसर्ग क्या होगा, जोर मूल शब्द कम, तो इसमें उपसर्ग हो गया कम, ठीक है। कम अक्ल, कम उम्र। और जैसे कि देखें खुशबू, खुशबू में उपसर्ग क्या होगा, देखिए खुशबू में बू अलग मूल शब्द है, इसमें खुश होगा, खू नहीं होगा, खुश होगा। अब देखिए इसमें कैसा थोड़ा सा दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। खुश दिल, तो खुश दिल में तो खुश आप अलग कर रहे हैं, खुशहाल, खुश प्लस हाल, खुश हो जाएगा। जैसे कि और बात करें गैर हाजिर, गैर हाजिर में आपके लिए दिख रहा है हाजिर अलग है गैर अलग, तो इसमें उपसर्ग कौन सा हो गया, गैर हो गया, ठीक है। मैं आपके लिए सारे बता रहा हूँ, इसमें जितने हो सकते हैं एग्जाम्पल। ना पसंद, तो देखिए पसंद मूल शब्द है, ना इसमें क्या है, ना पसंद, ना पसंद, तो पसंद मूल शब्द है, इसमें उपसर्ग कौन सा हो जाएगा, ना इसमें उपसर्ग हो जाएगा। जैसे कि ना समझ, ना हो जाएगा। बस्तूर, बदस्तूर, इसमें देखिए थोड़ा सा बदस्तूर, बदस्तूर में उपसर्ग देखें तो दस्तूर अलग मूल शब्द हो गया, बा बचा तो बा उपसर्ग हो गया। ठीक है, समझ में आ गया होगा अब तक तो आपके लिए। और देख लीजिए कुछ और एग्जाम्पल, जैसे कि अंग्रेजी के कुछ शब्द है उनको और देख लीजिए, जैसे कि ये ज़्यादा इजी भी होते हैं। सब जज, तो जज मूल शब्द, उपसर्ग क्या है इसमें, सब है। और देखिए जैसे कि सब कमेटी, इसमें डैश भी लगा होता है इस प्रकार से, कमेटी मूल शब्द है और उपसर्ग क्या है इसमें, सब हो गया। और देखें हम जैसे कि डिप्टी कलेक्टर, तो डिप्टी उपसर्ग हो गया, कलेक्टर मूल शब्द है। डिप्टी रजिस्ट्रार, तो डिप्टी उपसर्ग हो गया। जैसे कि बाईस राय, बाईस राय, इसमें उपसर्ग बताएं तो बाईस राय में राय अलग हो जाएगा और बाईस इसमें उपसर्ग हो जाएगा, बाईस राय। ठीक है, जैसे बाईस चांसलर, तो बाईस उपसर्ग हो गया। और देखें चीफ मिनिस्टर, तो चीफ उपसर्ग हो गया और मिनिस्टर मूल शब्द। चीफ इंजीनियर, चीफ उपसर्ग हो जाए। हेड मास्टर, तो मास्टर के आगे क्या जोड़ा, हेड, तो हेड उपसर्ग हो गया। ठीक है, फुल शर्ट, आपने ऐसा देखा फुल शर्ट, तो शर्ट यहाँ पे मूल शब्द है और फुल आगे इसमें लगा ये क्या उपसर्ग है, तो फुल यहाँ पे उपसर्ग हो गया। ठीक है, इस प्रकार से हमने बहुत सारे एग्जाम्पल देखे और समझने की कोशिश की कि हम इससे हम उपसर्ग को कैसे निकालते हैं। उपसर्ग को निकालने का एक ही तरीका है, जो शब्द आपके सामने उदाहरण दिया है उससे मूल शब्द को अलग करने की कोशिश करिए। जब मूल शब्द निकल जाए तो उसके आगे जो भी जोड़ा होगा वो आपका क्या हो जाएगा, उपसर्ग हो जाएगा। थोड़ा सा आपके लिए देखना पड़ेगा उपसर्ग क्या क्या होते हैं, जैसे परि, प्रा। आप हमने यहाँ पे एग्जाम्पल इसीलिए देखे ताकि उपसर्ग आपके लिए मालूम चले जो आगे जुड़े होते हैं उपसर्ग किस तरह से होते हैं। ठीक है, बाकी जुड़ने को तो बहुत कुछ जुड़ा होता है लेकिन सारे उपसर्ग नहीं हो सकते। ठीक है, तो इस वीडियो में हमने सारे उपसर्ग के बारे में अच्छे से समझ लिया। और सबसे पहले वीडियो में उपसर्ग की डेफिनेशन जानी। उपसर्ग यानी कि मूल शब्द के पहले जो अविकारी शब्द जुड़कर एक नया शब्द बना देता है उसका अर्थ बदल जाता है, और जो शब्द के पूर्व में जुड़ा होता है उसे हम उपसर्ग कहते हैं। ठीक है, शब्द के पूर्व जो जुड़ा होता है उसे उपसर्ग कहते हैं। अब इसके एग्जाम्पल हम अभी नहीं देख रहे हैं, इसमें हम प्रत्यय टॉपिक को पढ़ेंगे इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में, और उपसर्ग और प्रत्यय दोनों के अभ्यास प्रश्नों को हम एक साथ वीडियो में देख लेंगे। तो ठीक है, आज की वीडियो यदि पसंद आई तो वीडियो को जल्दी से लाइक करिए, इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। और आपके लिए व्याकरण के नोट्स चाहिए तो नीचे मुझे जल्दी से कमेंट्स कीजिए, वहाँ से मैं आपके लिए सारी इन्फॉर्मेशन नोट्स के बारे में बता दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, थैंक यू।